जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। इससे हमारे डाले गए लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पहुंचेगी आप तक सबसे पहले। दोस्तों, मंगलवार का दिन भगवान हनुमान को समर्पित है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मंगलवार व्रत कथा और पूजा विधि के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं मंगलवार व्रत कथा की। एक ब्राह्मण दंपति के कोई संतान नहीं थी, जिसके कारण पति पत्नी बहुत दुखी रहते थे। वह ब्राह्मण हनुमान जी की पूजा हेतु वन चला गया। वह पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र प्राप्ति की कामना किया करता था। घर पर उसकी पत्नी मंगलवार व्रत पुत्र प्राप्ति के लिए किया करती थी। मंगलवार के दिन वह व्रत के अंत में भोजन ग्रहण करती थी। मंगल के दिन व्रत के बाद भोजन बनाकर हनुमान जी को भोग लगाने के बाद वो खुद उस भोजन को खाती थी। एक बार कोई व्रत आ गया, जिसके कारण ब्राह्मणी भोजन ना बना सकी, तब हनुमान जी का भोग भी नहीं लगाया गया। वह अपने मन से ऐसा प्रण करके सो गई कि अब अगले मंगलवार ही व्रत खोलूँगी। लेकिन अगले मंगलवार से पहले ही उसे मूर्छा आ गई और वह बेहोश हो गई। तब हनुमान जी उसकी लगन और निष्ठा को देखकर प्रसन्न हो गए। उन्होंने उसे दर्शन दिए और कहा, मैं तुमसे अति प्रसन्न हूँ। मैं तुमको एक सुंदर बालक देता हूँ जो तेरी सेवा किया करेगा। हनुमान जी बाल रूप में उसको दर्शन देकर अंतर्ध्यान हो गए। सुंदर बालक पाकर ब्राह्मणी बहुत खुश हुई। ब्राह्मणी ने बालक का नाम मंगल रखा। कुछ समय बाद ब्राह्मण वन से लौटकर आया। प्रसन्नचित्त सुंदर बालक को घर में क्रीड़ा करते देखकर पत्नी से बोला, यह बालक कौन है? पत्नी ने कहा, मंगलवार के व्रत से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने दर्शन देकर मुझे ये बालक दिया है। उसने पत्नी की बात को छल मानकर उसे कुल्टा, कुलक्षणी आदि जैसे अपशब्द कहने लगा। एक दिन उसका पति कुएं पर पानी भरने चला तो पत्नी ने कहा, मंगल को साथ ले जाओ। वह मंगल को साथ ले चला और उसको कुएं में डालकर वापस पानी भरकर घर लाया। तभी पत्नी ने पूछा, मंगल कहाँ है? तभी मंगल मुस्कुराता हुआ घर आ गया। उसको देख ब्राह्मण आश्चर्यचकित हुआ और रात्रि को हनुमान जी ने उसको स्वप्न में कहा, यह बालक मैंने दिया है, तुम पत्नी को कुल्टा क्यों कहते हो? पति यह जानकर हर्षित हुआ। फिर पति पत्नी मंगल का व्रत रख अपना जीवन आनंदपूर्ण व्यतीत करने लगे। जो मनुष्य मंगलवार के दिन इस व्रत को पूरी निष्ठा और नियम से करता है, और इसकी कथा को सुनता और पढ़ता है, उसके घर हनुमान जी की कृपा से सारे कष्ट दूर हो जाते हैं और सर्व सुख प्राप्त होते हैं। आइए दोस्तों, आप जानते हैं मंगलवार पूजा विधि के बारे में। सर्व सुख, रक्त विकार, राज्य सम्मान, पुत्र की प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत बहुत ही उत्तम माना जाता है। इस व्रत में गेहूं और गुड़ का भोजन करना चाहिए। भोजन दिन रात में एक ही बार ग्रहण करना चाहिए। व्रत 21 सप्ताह तक करें। मंगलवार के व्रत से मनुष्य के समस्त दोष दूर हो जाते हैं। मंगलवार की पूजा में लाल फूल हनुमान जी को अर्पित करें और लाल वस्त्र धारण करें। अंत में हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए और मंगलवार की कथा सुननी चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय माता।